आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
यहाँ पर हमसे पूछा गया है कि गिवन ऑप्शंस में से किसमें हमें Chitinous exoskeleton मिलेगा। तो स्केलेटन जो हम टर्म यूज करते हैं, ये हम किसी भी एनिमल की बॉडी में जो स्ट्रक्चरल फ्रेमवर्क प्रोवाइड कर रहा होता है उस स्ट्रक्चर के लिए करते हैं। जैसे कि हमारी बॉडी में बोन्स का बना हुआ स्केलेटन होता है, लेकिन exoskeleton से हमारा मतलब हो गया कि बॉडी के बाहर स्केलेटन प्रेजेंट है। और Chitinous जो हम टर्म यूज कर रहे हैं, Chitinous मतलब काइटिन का बना हुआ। काइटिन हमारे पास एक टफ ऑर्गेनिक मटेरियल होता है या पॉलीसैकेराइड होता है, जो कि कुछ पर्टिकुलर एनिमल्स के exoskeleton में पाया जाता है। किसमें हमें ये मिलता है? सबसे पहले अगर एनिमल किंगडम की हम क्लासिफिकेशन करते हैं तो उसमें ऑर्थ्रोपोडा नाम का जो फाइलम होता है, ये एनिमल किंगडम का सबसे बड़ा फाइलम है। इसका कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है कि इसके मेंबर्स के पास जॉइंटेड अपेंडेजेस होती हैं और इस तरह का काइटिन का बना हुआ exoskeleton उनकी पूरी बॉडी को कवर किए रहता है। उनकी बॉडी सेगमेंटेड होती है और मेनली तीन पार्ट्स में उनकी बॉडी को जनरली डिवाइड किया जाता है। उनका हेड, थॉरेक्स और पोस्टीरियर साइड पे हो जाता है उनका एब्डोमेन। लेकिन ये तीनों ही पार्ट्स उनकी बॉडी के इस टफ Chitinous exoskeleton से कवर्ड रहते हैं और यही रीजन माना जाता है कि ये इतना डाइवर्सिफाइड फाइलम है, इतने ज़्यादा इसमें तरह तरह के एनिमल्स पाए जाते हैं, क्योंकि ये जो टफ exoskeleton इनको कवर करे रहता है, ये इनकी एवोल्यूशनरी सक्सेस का एक रीजन है। तो यहाँ पर ऑप्शंस अगर अपने देखें, पहला हमें दिया हुआ पेरीप्लानेटा। पेरीप्लानेटा जो हम टर्म यूज करते हैं कॉकरोच के लिए जूलॉजिकल टर्म यूज करते हैं। इंडिया में पाया जाने वाला कॉमन टाइप का ये कॉकरोच होता है और क्योंकि कॉकरोच एक इंसेक्ट है, सभी इंसेक्ट्स हमारे ऑर्थ्रोपोडा में आ जाते हैं, तो इसके पास इस तरह का exoskeleton होगा। बाकी अगर देखें एस्कैरिस हमें दिया हुआ है, एस्कैरिस हमारे पास राउंड वर्म हो जाता है, इस तरह का कोई टफ एक्सोस्केलेटल स्ट्रक्चर उसके पास नहीं होता। उसी तरह से फेरेटिमा हम अर्थवर्म के लिए यूज करते हैं, जूलॉजिकल नेम, और इसके पास भी इसकी बॉडी सॉफ्ट सी होती है, ग्लैंडुलर टाइप की मॉइस्ट स्किन होती है, इसके पास भी इस तरह के स्ट्रक्चर नहीं होता। और हाइड्रा भी हमारा निडेरियन या सीलेंट्रेट हो जाता है, पानी में ये रहता है और इसके पास भी इस तरह का exoskeleton प्रेजेंट नहीं होता, इसकी सॉफ्ट ही बॉडी होती है। तो यहाँ पर Chitinous exoskeleton के लिए हमें ऑर्थ्रोपोडा में से चूज करना था क्योंकि उनका कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है। तो ऑप्शन ए हमारा सही हो जाएगा, पेरीप्लानेटा या कॉकरोच के पास काइटिन का बना हुआ exoskeleton होता है और यही रीजन है कि कॉकरोच की जो बॉडी होती है ब्राउन या ब्लैकिश कलर की होती है, काइटिन के इस exoskeleton से ही बनी होती है और इसका कलर होता है ये। और ये एक सिंगल यूनिट के फॉर्म में नहीं होता है, बल्कि कई सारी हार्डन्ड प्लेट्स का बना होता है, जिन्हें स्क्लेराइट्स हम कहते हैं। तो कॉकरोच के जो डोर्सल बॉडी पे होती है, उनको हम कह देते हैं टर्गाइट्स और वेंट्रल प्लेट्स जो होती हैं इसकी स्क्लेराइट की, उसको हम स्टर्नाइट का नाम देते हैं। और ये दोनों डोर्सली और वेंट्रली जो प्लेट्स बनी हुई हैं, ये आपस में जुड़ी हुई होती हैं एक थिन फ्लेक्सिबल आर्थ्रोडियल मेम्ब्रेन की हेल्प से। तो हालाँकि इनकी पूरी बॉडी स्केलेटन से कवर्ड है, लेकिन क्योंकि ये कई यूनिट्स का बना हुआ है, इसीलिए फ्लेक्सिबिलिटी भी बनी रहती है, मूवमेंट भी बनी रहती है और प्रोटेक्शन भी इसको मिलती रहती है। तो ऑप्शन ए हम सही कर देंगे।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।